नमस्कार, Khel Samachar में आप सभी का स्वागत है। और इस वक्त खेल जगत में काफ़ी सारी हलचलें जो हैं वो चल रही हैं, चाहे बात कर लें हांगझू में Para Asian Games की, या बात कर लें देश में चल रहे क्रिकेट वर्ल्ड कप की, या फिर राष्ट्रीय खेलों की। तो आज के इस स्पोर्ट्स बुलेटिन में हम इन तीनों खबरों को देखेंगे और जानेंगे, लेकिन हमेशा की तरह सबसे पहले जानते हैं क्या है इस वक्त की sports headlines. Asian para games में भारत सौवें पदक से सिर्फ एक पदक दूर। पुरुषों की लॉन्ग जंप टी चौसठ स्पर्धा में धर्मराज सोलईराज ने एशियाई रिकॉर्ड बनाते हुए जीता गोल्ड। वहीं बैडमिंटन में प्रमोद भगत और सुहास यतिराज ने जीता स्वर्ण पदक। सुल्तान ऑफ जोहोर कप में भारतीय पुरुष जूनियर हॉकी टीम ने पाकिस्तान से खेला तीन तीन से ड्रॉ। कल होगा मलेशिया से सामना। वहीं महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी में आज भारत थाईलैंड के खिलाफ करेगा अभियान का आगाज। आईसीसी वनडे विश्व कप में आज चेन्नई में पाकिस्तान ने दक्षिण अफ्रीका के सामने रखा दो सौ इकहत्तर रन का लक्ष्य। बाबर आजम और सऊद शकील ने जमाए अर्धशतक। सेमीफाइनल में पहुंचने की उम्मीदों को जिंदा रखने के लिए पाकिस्तान के लिए जीत है जरूरी। और गोवा में चल रहे सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में राजस्थान के नितेश जांगीड़ और छत्तीसगढ़ के गौरव ने भारोत्तोलन में जीता स्वर्ण पदक। पदक तालिका में महाराष्ट्र और सर्विसेज का दबदबा बरकरार। तो आइए स्पोर्ट्स बुलेटिन की जो है शुरुआत करते हैं वो पैरा एशियन खेलों से करते हैं। चीन में चल रहे एशियन पैरा गेम्स में भारतीय खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन लगातार जारी है। भारत ने आज तीरंदाजी में स्वर्ण पदक के साथ शुरुआत की। महिलाओं की व्यक्तिगत कंपाउंड ओपन वर्ग में भारत की शीतल देवी ने स्वर्ण पदक जीतने में सफलता पाई। उन्होंने फाइनल में सिंगापुर की तीरंदाज को शिकस्त दी। वहीं पुरुषों के 1500 मीटर टी अड़तीस फाइनल रेस में भारत के रमन शर्मा ने पहला स्थान हासिल करते हुए स्वर्ण पदक जीता। रमन ने चार मिनट बीस दशमलव आठ शून्य सेकंड का समय निकालकर एशियन रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल हासिल किया। उधर बैडमिंटन में भारतीय खिलाड़ियों का पदक जीतने का सिलसिला जारी है। भारत के कृष्णा नागर ने पुरुष एकल के एस एच सिक्स में रजत पदक हासिल किया। कृष्णा नागर को फाइनल में हांगकांग के खिलाड़ी से एक दो से हार का मुंह देखना पड़ा। बैडमिंटन में ही पुरुष एकल के एस एल थ्री वर्ग में भारत को स्वर्ण और रजत पदक हासिल हुए। फाइनल में भारत के प्रमोद भगत ने अपनी ही देश के नितेश कुमार को हराकर स्वर्ण पदक जीता। प्रमोद ने मुकाबले को कड़े संघर्ष के बाद बाईस बीस, अठारह इक्कीस, इक्कीस उन्नीस से अपने नाम किया।
बैडमिंटन में महिला एकल एस यू फाइव श्रेणी में मुरुगेसन थुलासिमिति ने स्वर्ण पदक जीतने में कामयाबी हासिल की। उन्होंने फाइनल में चीन की यांग क्यूसिया को 21-19, 21-19 से हराया। बैडमिंटन में ही पुरुष एकल के एस एल फोर श्रेणी में सुहास यतिराज ने स्वर्ण पदक जीतने में सफलता पाई। रोमांचक फाइनल में सुहास ने मलेशिया के खिलाड़ी को तीन गेम में शिकस्त दी। जबकि पुरुषों के जैवलिन थ्रो एफ चौवन में भारत ने रजत और कांस्य पदक अपने नाम किए। भारत के प्रदीप कुमार ने जहां रजत पदक जीतने में सफलता हासिल की, वहीं लक्षित ने कांस्य पदक जीता। पुरुषों की लॉन्ग जंप टी चौसठ स्पर्धा में धर्मराज सुलईराज ने एशियाई रिकॉर्ड बनाते हुए गोल्ड मेडल जीतने में सफलता हासिल की। धर्मराज ने 6.80 मीटर की कूद लगाई। एशियाई पैरा खेलों में भारतीय खिलाड़ियों ने इतिहास रच दिया है। अब तक भारत के पदकों की संख्या निन्यानवे हो चुकी है। इस बार कई खिलाड़ी अपने दमदार प्रदर्शन के साथ पिछले कई रिकॉर्ड्स भी तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं जीत का परचम लहराने वाले खिलाड़ियों के परिवारों के बीच भी जश्न का माहौल है। देखिए रिपोर्ट।
चीन के हांगझू में चल रहे एशियाई पैरा खेलों में भारतीय खिलाड़ियों का दमदार प्रदर्शन जारी है। इन खेलों में जहां भारतीय खिलाड़ी रिकॉर्ड तोड़ पदक जीत रहे हैं, तो वहीं खेलों में नए रिकॉर्ड भी अपने नाम कर रहे हैं। हरियाणा के सोनीपत के सुमित अंतिल ने तिहत्तर दशमलव दो नौ मीटर के थ्रो के साथ जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया। इस जीत के साथ ही उन्होंने सत्तर दशमलव आठ तीन मीटर के अपने ही विश्व रिकॉर्ड को तोड़ दिया। सुमित की शानदार जीत के बाद उनके गाँव में जश्न का माहौल है।
बहुत खुशी है हमने आज सुमित भाई ने गोल्ड मेडल जीता है और गोल्ड मेडल ही नहीं, वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीता है। तो हमें हमें नहीं, पूरे गांव को और गांव के साथ हरियाणा और पूरे इंडिया को खुशी है।
वहीं सुमित की माताजी अपने बेटे की जीत पर खुशी जताती हुई उनके संघर्ष के दिनों को याद करना नहीं भूलती।
हाँ, पहले तो ये जैसे डिस्कस थ्रो वाली और कबड्डी इनके वो स्कूल में खेलता था, पहलवानी करता था जैसे। फिर ये एक्सीडेंट हो गया, बारहवीं में था ये तब। फिर उसके बाद ये पैर चढ़वाया, फिर उसके बाद ये जैवलिन में आ गया। बहुत ज़्यादा खुशी होती है।
टोक्यो पैरालंपिक में स्वर्ण पदक विजेता अवनी लेखरा ने पैरा एशियाई खेलों में निशानेबाजी के 10 metre air rifle standing S H one श्रेणी में स्वर्ण पदक अपने नाम करने में सफल रहीं।
We're at the Hangzhou 2022 Asian Para Games. It has been an exciting and amazing experience for me since, since, uh, the starting, and I have won gold medal in the R2 event. I would like to wish all the other athletes all the best for their events and would want and request you to please come watch and cheer for us.
वहीं टोक्यो पैरालंपिक में रजत पदक जीतने वाले निषाद कुमार ने भी एशियाई पैरा खेलों में हाई जंप स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। निषाद कुमार को उम्मीद है कि इस बार पैरालंपिक में भी पदकों की संख्या 100 पार जाएगी।
मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि मेरे सहपाठी आशा अच्छा प्रदर्शन करेंगे और हम भी 100 का आंकड़ा पार करेंगे।
इस गोल्ड मेडल के लिए मैं साई टॉप्स और पीसीआई और ओजीक्यू का दिल से धन्यवाद करता हूं कि उन सभी ने मेरा मिलकर सपोर्ट किया और मैंने एशियन पैरा गेम्स में गोल्ड मेडल जीता।
एशियाई पैरा खेलों में अब तक भारत का प्रदर्शन शानदार रहा है। उम्मीद की जा रही है कि भारतीय दल इस बार 100 से अधिक पदक जीतने में सफल रहेगा। इससे पहले भारत ने साल 2018 में हुए Para Asian Games में सबसे अधिक बहत्तर पदक जीते थे। Sports desk, DD News.
तो वाकई Para Asian Games में भारतीय एथलीटों का दमदार प्रदर्शन जो है वो देखने को मिला है। और अब बात कर लेते हैं सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की, जो कि गोवा में चल रहे हैं। गोवा में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया जा रहा है। वेट लिफ्टिंग में पुरुषों के इक्यासी किलोग्राम भार वर्ग में राजस्थान के नितेक जांगीड़ ने स्वर्ण पदक जीतने में सफलता हासिल की। नितेक ने कुल 317 किलोग्राम वजन उठाकर स्वर्ण पदक को अपना बनाया। वहीं मध्य प्रदेश के अजय बाबू ने रजत और महाराष्ट्र के अभिषेक निपाने ने कांस्य पदक जीता। वेट लिफ्टिंग में महिलाओं के इकहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में पंजाब की हरजिंदर कौर ने स्वर्ण पदक को अपने नाम किया। वहीं महाराष्ट्र की तृप्ति माने ने रजत पदक और मणिपुर की पी उमेश्वरी देवी ने कांस्य पदक जीतने में सफलता हासिल की। पुरुषों के बास्केटबॉल में राजस्थान ने मध्य प्रदेश को हराने में सफलता हासिल की। राजस्थान ने रोमांचक मुकाबले में 21-18 से जीत दर्ज की। पुरुषों की कुश्ती में छत्तीसगढ़ के गौरव ने उन्यासी किलोग्राम भार वर्ग में नवासी किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीतने में सफलता हासिल की। वहीं सर्विसेज के पीएस मारूश ने रजत पदक जीता, जबकि पंजाब के अमरजीत गुरु ने कांस्य पदक को अपना बनाया। और सैंतीसवें नेशनल गेम्स की शुरुआत हो चुकी है और खिलाड़ी पदक की जीत के लिए कड़ा संघर्ष करते नजर आ रहे हैं। इस बार के खेलों में कई नई स्पर्धाएं भी शामिल की गई हैं। वहीं शूटिंग में भी खिलाड़ी अपना दम कम दिखाने को तैयार नहीं हैं। एनआरआई के महासचिव जनरल कुंवर सुल्तान सिंह मानते हैं कि इन खेलों में सुधार के लिए जमीनी स्तर पर काम किया जा रहा है और निशानेबाजी में भी अच्छे नतीजे जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं।
सैंतीसवें नेशनल गेम्स की शुरुआत हो चुकी है और हमारे साथ हैं शूटिंग फेडरेशन के जनरल सेक्रेटरी सुल्तान सिंह। सुल्तान सिंह साहब, शुरुआत हो चुकी है, आगाज हो चुका है और शूटिंग में लगातार हम प्रमोट भी कर रहे हैं, जिस तरह से हमने प्रदर्शन किया एशियन गेम्स में, कैसा देखते हैं नेशनल गेम्स को, कितना फायदा होगा यहाँ से?
देखिए, ये एक स्पिरिट है। अब ये कंटिन्यूटी के अंदर जो भारत मेरा अब स्पोर्टिंग नेशन बनने जा रहा है, तो एक इवेंट के बाद में दूसरा इवेंट जिसके अंदर प्रोत्साहन किया जा रहा है और इसमें प्रधानमंत्री जी और हमारे जो जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग ठाकुर जी हैं, वो एक लगन से लगे हुए हैं कि इस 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 प्रति को आगे से आगे बढ़ाया जाए, जिसमें बच्चों का शुरू से यूथ लेवल से इस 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 डिसिप्लिन में किसी न किसी स्पर्धा के अंदर शौक उभरे और उसमें वो लगन में आगे से आगे निकलें।
हमने देखा गोवा जो है वो फुटबॉल के लिए जाना जाता है, यहाँ पर फुटबॉल को बहुत पसंद करते हैं, लेकिन अब मल्टी स्पोर्ट्स हो रहा है यहाँ पर, मलखम का डिस्प्ले भी देखा, तो ऐसे खेलों को भी काफी प्रमोशन मिल रहा है, इंडिजिनियस स्पोर्ट्स को भी।
देखिए, स्पोर्ट्स अब एक मैंने जैसे बताया कि एक किस्म की एक मूवमेंट चालू हो गई है और उससे एक इंडस्ट्री भी चालू हो गई है। Fit India is a healthy India, and if it is a healthy India, it, it every every event brings about 10 to 15,000 people, which requires 10 to 15,000 rooms in that city. So it is a tourism uh, factor also. Besides that, it, it is an element of positive growth of the nation.
How you see your shooter, they are also performing in this uh, event, particularly after 31st. So what do you think about their, you know, uh, their, uh, their practicing their uh, trainings?
See, National Games is a very important event of the nation. It's like the number one event of our nation. So every shooter, whosoever has been selected by the state to represent, will do his best to mark his uh, best performance at the National Games so that his state comes at the best in the National Games.
Thank you so much to talking. तो ये थे सुल्तान सिंह साहब जो बता रहे थे कि इनके शूटर भी तैयार हैं, तमाम एथलीट तैयार है, मुकाबला शुरू हो चुका है, देखते हैं रिजल्ट्स किसके फेवर में जाता है। कैमरामैन सुमित के साथ मैं मुकेश शुक्ला, DDNews गोवा।
वहीं सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में तलवारबाजी के खेल में भवानी देवी का जलवा भी कायम है, जिन्होंने प्रतियोगिता का स्वर्ण पदक अपने नाम किया। गोवा में मौजूद हमारे संवाददाता मुकेश शुक्ला ने भवानी देवी से खास बात की और उनकी इस जीत के अनुभव को जाना।
तो नेशनल गेम्स का पहला गोल्ड मेडल सी भवानी देवी ने फेंसिंग में जीता है। भवानी, कितनी बड़ी बात है, आपको सारा देश देख रहा था, ओलंपिक रिप्रेजेंट कर चुके एशियन गेम्स और यहाँ पर सोने का तमगा गले में।
Uh, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि नेशनल गेम्स बहुत बार नहीं हुआ है, अभी बहुत साल के बाद गोवा में हुआ है, तो I am feeling happy that I got my fourth gold in the national games continuously. So it it just motivates me मुझे और हार्ड वर्क करने के लिए और इंटरनेशनल में भी गोल्ड मेडल आना है करके।
So how it is important in a national games, you know, you are representing and among others also representing in the national games. How you feel it is different from the other national games which held in previously? Uh, this time you are getting, you know, uh, world-class infrastructure over there.
Yeah, that's right, because every year the facilities, the organization is getting better and better. I'm so happy to see that, especially for the sport like fencing, क्योंकि पहले इतना support, इतना attention नहीं था, लेकिन अभी it's so good. We have video, you know, video referral from the pools to the finals. It's so good to see this kind of development, and it is important.
Thank you so much. तो ये भवानी देवी थी जिन्होंने पहला मेडल जीत लिया है। ये शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता क्या। कैमरा गौरव के साथ मैं मुकेश शुक्ला, DDNews गोवा।
गोवा में चल रहे सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में फेंसिंग में भवानी देवी को कड़ी टक्कर देने वाली तमिलनाडु की कन्याकुमारी जिले की रहने वाली सौम्या का जीवन संघर्ष से भरा रहा है। गरीब परिवार से आने वाली सौम्या 2011 से तलवारबाजी कर रही हैं। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में खिलाड़ी पदकों के लिए जोर आजमाइश कर रहे हैं। फेंसिंग का खेल भी इन राष्ट्रीय खेलों में अपनी चमक बिखेर रहा है। फेंसिंग की प्रतिष्ठित खिलाड़ी तमिलनाडु की सीए भवानी देवी, जो भारत का प्रतिनिधित्व ओलंपिक में भी कर चुकी हैं, इन खेलों में स्कूल वैन के ड्राइवर हैं और उनकी माता गारमेंट शॉप में काम करती हैं। सौम्या केरल के साई सेंटर में रहकर ट्रेनिंग करती हैं, जहां उन्हें रहना, खाना, ट्रेनिंग और हॉस्टल की सुविधा मुफ्त मिलती है, जिसके लिए वो साई का शुक्रिया अदा करती हैं। सौम्या ने भुवनेश्वर और बेंगलुरु में हुए खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में टीम इवेंट में स्वर्ण पदक जीता था। वह 2017 वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में भी खेल चुकी हैं। सौम्या मानती हैं कि राष्ट्रीय खेल हर खिलाड़ी की जिंदगी का एक अहम हिस्सा होता है और वो पहली बार इन खेलों में शिरकत करके अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रही हैं।
मेरा हंड्रेड परसेंटेज मतलब कहाँ तक पहुँचेगी पता नहीं, फिर मेरा हंड्रेड परसेंट हार्ड वर्क पूरा मैं करके दे रही हूँ, मेरा पूरा दिल से मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ, पता नहीं कहीं तो पहुँचेगा तो अच्छा लगेगा। मतलब ड्रीम तो सबका ओलंपिक होगा ना, हाँ, जाने के लिए सबको एक गेम होता है ना, वहां तक सोचेगा तो कहीं भी मिलेगा। मैं तो वहां तक सोच रही हूँ।
सौम्या के कोच सौम्या के खेल के प्रति दीवानगी को देखकर काफी उत्साहित हैं और वो मानते हैं कि उनमें काफी संभावना है बड़ा खिलाड़ी बनने की।
सौम्या एक बहुत अच्छी अपकमिंग फेंसर है जो कुछ पिछले दो तीन सालों से बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है and we are seeing that she will be already she is in the part of the national team, so she she will be representing the India in all the tournaments. ये सारे जितने भी बच्चे हैं बहुत ग्रास रूट लेवल से आए हुए हैं, मीन्स फाइनेंशियली भी हो या सब जगह अगर इनके पेरेंट्स देखे जाए तो बहुत ही ऐसे कोई फाइनेंशियली साउंड फैमिली से नहीं आए हुए। जो ये सारा जो उनको गेम जितना हमारा फेंसिंग गेम है वो बहुत वैसे कॉस्टली गेम है क्योंकि इसका इक्विपमेंट वो जो आता है वो बहुत कॉस्टली है। ये गवर्नमेंट की सपोर्ट ही है जिसकी वजह से ये लोग इस गेम का परस्यू कर सकते हैं, क्योंकि इसी की सपोर्ट की वजह से ही वो सागर आगे चले। आज जो जो भी इक्विपमेंट है, जो भी रहना खाना है, इनका सारा सारा गवर्नमेंट कर रहा है, तो ऑब्वियसली ये गवर्नमेंट के सपोर्ट के बिना तो बिल्कुल ही मुश्किल है।
देश में जिस तरह से खेलों को लेकर माहौल बदला हुआ है, उसको देखकर इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो दिन दूर नहीं जब फेंसिंग जैसे खेल भी देश में बड़ी प्रतियोगिताओं में अपनी छाप छोड़ने में कामयाब होंगे।
नेशनल गेम्स हर खिलाड़ी के जीवन का एक नया हिस्सा होता है और वो इसमें शिरकत करके अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं। सौम्या जैसे खिलाड़ी पहली बार इन खेलों में शिरकत करने आए और यहां से पदक जीतने में भी कामयाब रहे। निश्चित तौर पर इस पदक से उनकी उड़ान को एक बल मिलेगा और आने वाले समय में वो देश का प्रतिनिधित्व बड़े मंच पर करने में कामयाब होंगे। कैमरामैन गौरव के साथ मैं मुकेश शुक्ला, DD News गोवा।
गोवा में चल रहे सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में देश को युवा खिलाड़ी अपने कौशल और धैर्य का शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। देश के पूर्व खिलाड़ी इन खेलों में युवाओं का हौसला बढ़ाते हुए भी दिख रहे हैं। पूर्व टेनिस खिलाड़ी गौरव नाटेकर भी राष्ट्रीय खेलों में युवाओं के खेल का आनंद ले रहे हैं। साथ ही उन्होंने सरकार द्वारा खिलाड़ियों को दी जा रही सुविधा की भी तारीफ की। गौरव नाटेकर से खास बात की गोवा में मौजूद हमारी संवाददाता सुचित्रा ने।
हम इस वक्त गोवा में हैं जहां राष्ट्रीय खेलों का आयोजन हो रहा है और इस वक्त हमारे साथ है एक बेहद खास मेहमान जो यहां पर आज एक खास मेहमान के तौर पर आए हैं, पूर्व टेनिस खिलाड़ी गौरव नाटेकर। गौरव, गोवा में पहली बार राष्ट्रीय खेलों का आयोजन हो रहा है और काफी उत्साह यहाँ पर देखने को मिल रहा है राष्ट्रीय खेलों को लेकर, तो किस तरह से देख रहे हैं गोवा की राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी को?
जी, मैं समझता हूँ कि नेशनल गेम्स का जो कॉन्सेप्ट है कि टीम वर्क होना चाहिए और खिलाड़ियों को एक दूसरे के साथ खेलने और और सीखने का उनको मन करना चाहिए। मैं समझता हूँ उस हिसाब से पहले जो दो तीन दिन हुए हैं इस गोवा के नेशनल गेम में, मैं समझता हूँ कि वो एक ऑब्जेक्टिव जो है वो अच्छा हो रहा है। और जैसे आप देख रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर और कोऑर्डिनेशन भी काफ़ी मतलब उन्होंने एक एक तरह से एक लेवल ऊपर लेके गए हैं गोवा के गवर्नमेंट में ने। और मैं समझता हूँ कि इस वजह से इस नेशनल गेम्स के बाद जो भी नेशनल गेम्स होंगे, मैं समझता हूँ कि और भी अच्छे अच्छे ऑर्गेनाइज हो।
वाटर वाटर स्पोर्ट्स की अगर हम बात करें, जिस तरह से आपने बोला कि इंडिया ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, अगर हमें ओलंपिक में मल्टी स्पोर्ट इवेंट्स में अपने मेडल्स बढ़ाने हैं तो अलग अलग खेलों पर ध्यान देना होगा। वाटर स्पोर्ट्स को मतलब मानते हैं आप एक इंडिया का अच्छा ब्राइट फ्यूचर है?
देखिए, हर स्पोर्ट में अगर एक एक उत्साह होता है और अगर टैलेंट है, टैलेंट आइडेंटिफिकेशन होता है और उसमें अगर स्पॉन्सरशिप और पैसे आते हैं तो देयर विल बी डेफिनेटली बहुत सारा हम लोग हमारा इम्प्रूवमेंट कर सकेंगे और मेडल्स भी जीत जीतेंगे।
ओपनिंग सेरेमनी में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत 2030 के यूथ ओलंपिक और 2036 के ओलंपिक खेलों की मेजबानी के लिए अपनी दावेदारी पेश करेगा। तो भारत में जिस तरह का हम एक पूरा स्पोर्ट्स इकोसिस्टम बनता हुआ देख रहे हैं, एज ए स्पोर्ट्स पर्सन किस तरह से देख?
नहीं, अभी ये नेशनल गेम्स देखिए या जो प्रधानमंत्री ने अनाउंस किया कि 2036 ओलंपिक्स के लिए भारत बिड करेंगे, मैं समझता हूँ ये खेल के लिए नहीं लेकिन खिलाड़ियों के लिए भी और जो एक खेल का इकोसिस्टम है उसके लिए भी बहुत अच्छा है। लेकिन इसलिए कि जब आप ओलंपिक्स या यूथ ओलंपिक्स के लिए बिड करते हैं तो infrastructure, grass root programme, sponsorships, जो एक पूरे दुनिया का जो एक अटेंशन होता है वो भी भारत पे आएगा और मैं समझता हूँ ये स्पोर्ट्स के लिए अच्छा ही होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
तो वाकई राष्ट्रीय खेलों की अपनी एक अहमियत है और इसमें शिरकत करने वाले जो खिलाड़ी खिलाड़ी होते हैं वो आगे चल करके बड़ी प्रतियोगिताओं में अपने नाम को एक नया आयाम देते हैं। तो बहरहाल ये खबरें थी राष्ट्रीय खेलों से जुड़ी हुई और अब बात कर लेते हैं हॉकी की। हांगझू में आयोजित हुए एशियन गेम्स 2023 में कांस्य पदक जीतने वाली भारतीय महिला हॉकी टीम आज से रांची में शुरू हो रहे महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी प्रतियोगिता में अपने अभियान का आगाज करेगी। टीम का सामना पहले मुकाबले में थाईलैंड की टीम से होगा। ये पहली बार है जब रांची अंतर्राष्ट्रीय हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी कर रहा है। भारतीय महिला हॉकी टीम को अपने होम ग्राउंड पर खेलने का फायदा मिलेगा और टीम के पास एशियन गेम्स में चीन से मिली हार का बदला लेने का भी मौका होगा। और अब बात कर लेते हैं सुल्तान ऑफ जोहर कप की। मलेशिया में खेले जा रहे सुल्तान ऑफ जोहर कप में अपने पहले मुकाबले में भारतीय जूनियर हॉकी टीम ने पाकिस्तान के साथ तीन तीन से ड्रॉ खेला। भारतीय टीम इस टूर्नामेंट की गत विजेता है। यही नहीं, टीम ने इस साल जूनियर एशिया कप का खिताब भी अपने नाम किया। भारतीय टीम पूल बी में है और टीम के साथ मलेशिया, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीम है, जबकि पूल ए में जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका और ब्रिटेन को जगह मिली है। भारतीय टीम ग्रुप चरण में 28 अक्टूबर को मलेशिया और 30 अक्टूबर को न्यूजीलैंड से भिड़ेगी। और अब बात कर लेते हैं क्रिकेट वर्ल्ड कप की। आईसीसी विश्व कप में आज शानदार फॉर्म में चल रही दक्षिण अफ्रीका का सामना पाकिस्तान से हो रहा है। चेन्नई के एमए चिदम्बरम स्टेडियम में खेले जा रहे इस मुकाबले में पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और दक्षिण अफ्रीका के सामने दो सौ इकहत्तर रन का लक्ष्य रखा। पाकिस्तान की ओर से बाबर आजम और सऊद शकील ने अर्धशतकीय पारी खेली, जबकि दक्षिण अफ्रीकी गेंदबाज तबरेज़ शम्स ने, ने चार विकेट हासिल किए। जवाब में दक्षिण अफ्रीका ने ताज़ा समाचार मिलने तक एक विकेट के नुकसान पर 48 रन बना लिए हैं। टूर्नामेंट में शानदार फॉर्म में चल रहे क्विंटन डिकॉक 24 रन बनाकर शाहीन शाह अफरीदी का शिकार बने। तो पाकिस्तान के लिए यह मुकाबला काफी अहम है, क्योंकि अगर उन्हें अपने सेमीफाइनल की राह को मजबूत करना है और वहां तक पहुंचना है तो आज यहां पर जीत दर्ज करनी होगी पाकिस्तान को। वहीं वनडे विश्व कप में गत विजेता इंग्लैंड को श्रीलंका के खिलाफ हार का मुंह देखना पड़ा। इस विश्व कप में पांच मैचों में इंग्लैंड की ये चौथी हार है। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में इंग्लैंड ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ छप्पन रन बनाए, जिसके जवाब में श्रीलंका ने दो विकेट खोकर 160 रन बना लिए और मैच को आठ विकेट से अपने नाम किया। तो ये थी क्रिकेट वर्ल्ड कप से जुड़ी हुई खबरें, लेकिन अब बाकी खबरों को ओर रुख करते हैं। भारत सरकार ने नेपाल की राष्ट्रीय क्रिकेट टीम को क्रिकेट किट उपहार में दी, जिससे उनके प्रदर्शन को बढ़ावा मिलने और प्रशिक्षण में सुधार की उम्मीद है। नेपाल में भारतीय राजदूत ने काठमांडू में भारतीय दूतावास के अंदर आयोजित एक समारोह के दौरान 20 क्रिकेट बैट और जूते सौंपे। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए नेपाल में भारतीय राजदूत नवीन श्रीवास्तव ने कहा कि ये बल्ले भारतीय दूतावास और नेपाल क्रिकेट टीम के बीच एक यात्रा की शुरुआत है।
Your performance since 2018, once you qualified for the ODI status, has been progressively improving, and certainly in Asia Cup, I guess everybody took notice. Uh, especially, I mean, even though you lost with India, and, and I being the Indian ambassador, we would certainly not speak otherwise, but your performance against India vis-a-vis compared to other teams in Asia Cups is what is remarkable.
भारतीय निशानेबाज अर्जुन बाबूता ने कोरिया के चांगवोन में चल रही एशियाई चैंपियनशिप में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में रजत पदक हासिल किया और पेरिस ओलंपिक का कोटा प्राप्त किया। बाबूता ओलंपिक कोटा हासिल करने वाले भारत के नौवें निशानेबाज बन गए हैं। महिला और पुरुष वर्ग में पेरिस ओलंपिक का कोटा हासिल करने वाले वो छठे राइफल निशानेबाज बन गए। अर्जुन बबूता अपनी इस उपलब्धि से बेहद खुश नजर आए और उन्होंने इस सफलता का श्रेय सरकार द्वारा मिल रही सुविधाओं को दिया।
मैं इंडियन राइफल शूटर हूँ और आज यहाँ पे एशियन शूटिंग चैम्पियनशिप में मेरा सिल्वर मेडल आया है और ओलंपिक के लिए कोटा जीता है। मैंने टीम इवेंट में भी गोल्ड जीता एंड मैं इन सब के लिए एन आर ए आई साई और टॉप्स को बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ। जो भी उन्होंने मेरे में मेहनत डाली, उन्होंने इन्वेस्ट किया मेरे में सब कुछ, उसके लिए बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ।
सोनम उत्तम मस्कर, गौतमी भनोट और जैस्मिन कौर की भारतीय महिला junior 10 metre air rifle team ने कोरिया के चांगवोन में एशियाई निशानेबाजी चैंपियनशिप में जूनियर मीट रिकॉर्ड के साथ स्वर्ण पदक जीता। भारतीय तिकड़ी ने एक हजार आठ सौ इक्यानवे दशमलव छह अंक के साथ शीर्ष पर रही। भारत की जूनियर पुरुष और महिला स्कीट टीम ने भी स्वर्ण पदक जीतने में सफलता हासिल की। वहीं 10 मीटर एयर मिश्रित टीम में सरबजोत सिंह और सुरभि ने रजत पदक जीतने में सफलता पाई। पुरुष युवा 10 मीटर एयर राइफल में अभिनव चौधरी ने दो सौ इकतालीस दशमलव आठ अंक के साथ स्वर्ण पदक को अपने नाम किया। हरमेहर सिंह ने पुरुषों के जूनियर स्कीट में स्वर्ण पर निशाना लगाया। और निशानेबाजी के बाद अब बात कर लेते हैं बैडमिंटन की। भारत की PV Sindhu French Open badminton tournament से बाहर हो गई हैं। थाईलैंड की सुपानिता कैटेथोंग के खिलाफ पहला गेम जीतने के बाद दूसरे गेम में सिंधु ने घुटने में कुछ परेशानी के हुई, जिसके चलते उन्हें बीच में ही मैच को छोड़ना पड़ा। वहीं सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी भारतीय जोड़ी को फ्रेंच ओपन के पुरुष युगल के अंतिम 16 में हार का मुंह देखना पड़ा। सात्विक और चिराग को इंडोनेशियाई जोड़ी के हाथों हार का मुंह देखना पड़ा। और अब बात कर लेते हैं कुश्ती की। अल्बेनिया की राजधानी तिराना में आयोजित अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारत की रितिका हुड्डा ने स्वर्ण पदक जीतने में सफलता पाई। रितिका ने छिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक अपने नाम किया। 55 किलोग्राम भार वर्ग में नेहा शर्मा ने रजत पदक जीतने में सफलता हासिल की। वहीं उनसठ किलोग्राम भार वर्ग में नितिका ने कांस्य पदक हासिल किया।
और अब बात कर लेते हैं यूरोपा लीग की, जहां English क्लब लिवरपूल ने यूरोपा लीग में फ्रेंच क्लब टुलूज को पाँच एक से हराने में सफलता हासिल की। लिवरपूल की तरफ से पहले हाफ में तीन और दूसरे हाफ में दो गोल किए गए। इस जीत के साथ टीम ग्रुप ई में शीर्ष पर बनी हुई है। लिवरपूल के लिए जोटा ने नौवें मिनट में पहला गोल किया, एंडो ने तीसवें और नुनेज ने चौंतीसवें मिनट में गोल करके टीम की बढ़त को तीन शून्य कर दिया। दूसरे हाफ में ग्रेवन बर्च और मोहम्मद सालाह ने गोल किए। एक अन्य English क्लब ब्राइटन ने यूरोपीय फुटबॉल में अपनी पहली जीत हासिल की। यूरोपा लीग में ब्राइटन ने आयक्स को दो शून्य से हराने में सफलता हासिल की। ब्राइटन की तरफ से दोनों हाफ में एक एक गोल हुए। पेड्रो ने बयालीसवें और अंसु फाटी ने तिरपनवें मिनट में गोल किए। इटालियन क्लब एएस रोमा ने स्लाविया प्राग पर दो शून्य की रोमांचक जीत दर्ज करते हुए ग्रुप जी में अपने अजेय सिलसिले को बरकरार रखा। रोमा के लिए एडुआर्डो बोव और लुकाकू ने एक एक गोल किए। तो Khel Samachar के इस अंक में फिलहाल इतना ही। हमारी पूरी स्पोर्ट्स टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।